से पहले गणेश जी को नमन। Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे प्रिय गणेश जी के लिए मोदक। बनाने में आसान, खाने में स्वादिष्ट। इंग्रेडिएंट जो है वो हमें घर में मिल जाएँगे। शुरू करते हैं। चावल के आटे से दूध के मोदक। ये एक कप हमने चावल का आटा, कटे बादाम, कटे काजू, डेसिकेटेड नारियल, ये हमने कढ़ाई ले ली है। इसमें शुद्ध घी डाल देंगे 50 ग्राम के करीब। फ्लेम ऑन कर देंगे और घी को हम मेल्ट होने देते हैं। घी मेल्ट हो गया है और चावल के आटे को भी हमने छान लिया है और इसको अब हम डाल देंगे। ये बाज़ार में आटा बड़ी आसानी से मिल जाता है। अगर हम घर पर चावल को धोकर सुखा लें और फिर ग्राइंड कर लें तो घर में साफ़ सफाई से आटा बनाएँगे तो मोदक का स्वाद जो है वो ज़्यादा अच्छा आएगा। अब इसमें हम लम्स को तोड़ देंगे अच्छे से और एक तरफ हम कढ़ाई में दूध, फुल क्रीम दूध को डालेंगे। सात आठ सौ ग्राम के करीब दूध हमने ले लिया है। दूध को हम उबलने देते हैं और आटा भी हमारा सात आठ मिनट भून लिया है। हल्का सा कलर चेंज हुआ है और हल्की खुशबू आने लगी है। ये काजू बादाम एक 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 मुट्ठी जो बारीक काटे थे उन्हें डालकर हम कर देंगे मिक्स। और अब इसमें डाल देंगे डेसिकेटेड नारियल। इसे डालकर भी एक दो मिनट हम भून लेंगे। और अब हम कर देंगे गैस का फ्लेम बंद। बंद करने के बाद भी हम एक मिनट चलाएंगे, ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे। कढ़ाई बहुत गर्म होती है तो नीचे की तरफ का आटा जो है वो डार्क हो जाएगा। इधर हम दूध में उबाल आ गया अच्छा सा। अब इसमें डाल देंगे पंद्रह बीस केसर के धागे। इन्हें डालने के बाद बहुत अच्छा कलर और खुशबू आएगी। थोड़ी थोड़ी देर में दूध को हम चलाते रहेंगे। ये ध्यान रखना है कि दूध उफन ना जाए।
सॉरी गाइस, चीनी मैं डाल चुकी हूँ, वीडियो मिस हो गया है। मैं आपको दिखा रही हूँ कि तीन चौथाई कप से थोड़ी सी कम चीनी है। वज़न में 150 ग्राम 150 ग्राम। थोड़ी कम या ज़्यादा मीठा खाते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा या कम कर सकते हैं, लेकिन इतनी चीनी एकदम परफेक्ट लगती है। अब घुलने तक कुक करते हैं। थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे। चीनी घुल गई है और स्पैचुला से हम इस तरह चला रहे हैं। दाने बिल्कुल पता नहीं चल रहे। गैस एकदम धीमा। ये दूध उबलते उबलते आधा रह गया है। गाढ़ा होने में 15 से 20 मिनट लग गए हैं। फ्लेम हम धीमा रखेंगे। जो आटा हमने भून कर रखा था उसे हम डाल देंगे और फिर इसमें मिलाते जाएँगे। इकट्ठा ही डाल सकते हैं तो भी इसमें गुठली नहीं पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए, डालते ही तुरंत गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें जाएगा इलायची दाना जो हमने कूट के रखा था। इलायची से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इलायची स्वाद को दो गुना कर देती है। इसी तरह हम इसे हाथ से ही मोदक को बनाएंगे। पहले हमने एक गोला लिया और उसको हाथ पे गोल किया और अब इसको ऐसे और इसको एक कोई भी तीखी चीज़ लेकर इसे हम हल्का हल्का मोदक का निशान बना देंगे इस तरह से। और ये हमने थोड़े से बादाम की कतरन और पिस्ता कतरन ली है, इसे इससे भी हम इसे सजाएंगे। बारीक कटे बादाम पिस्ता से सजा देंगे और इसी तरह से हम सारे मोदक बना लेंगे। और ये चावल के आटे से बने दूध के मोदक तैयार हैं। कितने अट्रैक्टिव लग रहे हैं। आपने बनाने का तरीका देखा, कितनी आसानी से बन गए और घर पर ही पड़े सामान से तैयार हो गए हैं। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जब आप चावल के आटे को भूनें तो उसे मीडियम फ्लेम पर भूनें। आपके मोदक बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। Thank you so much. आप सभी को मेरा प्रणाम दिल से।